HareKrishna. श्रीमान जितामित्र प्रभु जी के द्वारा लिखित श्री भगवान ने कहा, श्रीमद् भगवद गीता कथा रूप के अंतर्गत अध्याय संख्या एक, श्लोक संख्या 16 से 18 का पाठ, अनुवाद तथा व्याख्या इस प्रकार है। श्लोक अनंत विजयं राजा कुंतीपुत्रो युधिष्ठिरः नकुलः सहदेवश्च सुघोष मणिपुष्पकौ काश्यश्च परमेश्वासः शिखण्डी च महारथः धृष्टद्युम्नो विराटश्च सात्यकेश्चापराजितः द्रुपदो द्रौपदेयाश्च सर्वशः पृथिवीपते सौभद्रश्च महाबाहुः शङ्खान् दध्मुः पृथक् पृथक्। अनुवाद अर्थात हे राजन, कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अपना अनंत विजय नामक शंख बजाया तथा नकुल और सहदेव ने सुघोष एवं मणिपुष्पक नामक शंख बजाए। महान धनुर्धर काशीराज, परम योद्धा शिखंडी, धृष्टद्युम्न, विराट, अजेय सात्यकी, द्रुपद, द्रौपदी के पुत्र तथा सुभद्रा के महाबाहु पुत्र आदि सबों ने अपने अपने शंख बजाए। भगवत गीता एक सोलह से अठारह। अब प्रभु जी के द्वारा व्याख्या। इन तीन श्लोकों में संजय धृतराष्ट्र के समक्ष पांडवों की सेना के पंद्रह योद्धाओं के नाम बतला रहे हैं, जिन्होंने अपने अपने शंख बजाए। हमें ज्ञात होना चाहिए कि शंख ध्वनि उस समय की जाती है जिस समय किसी पूजा के कार्य को उत्सव का रूप दिया जाता है। जब किसी पूजा के कार्य में अनेक लोग शामिल होते हैं तथा उन सभी लोगों में उत्साह होता है तो शंख ध्वनि की जाती है। हमें समझना चाहिए कि पांडव सेना के योद्धागण अत्यंत उत्साहपूर्वक शंख ध्वनि कर रहे हैं, क्योंकि उनके नेता श्री कृष्ण तथा अर्जुन हैं। यह युद्ध अपने आप में एक प्रकार का यज्ञ है, क्योंकि क्षत्रिय के लिए धर्म युद्ध से बढ़कर कल्याणकारी अन्य कोई भी वस्तु नहीं है। परंतु इससे भी अधिक बात यह है कि परमेश्वर श्री कृष्ण स्वयं इस युद्ध रूपी यज्ञ में भाग ले रहे हैं। संजय ने इसके पूर्व श्लोक संख्या बारह में भीष्म जी के द्वारा शंख ध्वनि की जाने की बात कही थी तथा यह भी कहा था कि भीष्म जी की शंख ध्वनि के पश्चात अन्यों ने भी शंख ध्वनि की, परंतु संजय ने भीष्म देव के अतिरिक्त अन्य किसी भी योद्धा का नाम नहीं बतलाया जिसने उनके बाद शंख ध्वनि की। इसका क्या कारण है?
इसका एक कारण तो यह है कि कौरवों की सेना में भीष्म जी के अतिरिक्त किसी भी योद्धा में इतना उत्साह नहीं है कि संजय उस योद्धा का नाम लेते। भीष्म जी में भी युद्ध करने का उत्साह नहीं है, परंतु फिर भी दुर्योधन को केवल हर्षित करने के लिए ही उन्होंने शंख ध्वनि की, जबकि पांडवों की सेना में सभी योद्धाओं में उत्साह है, इसलिए संजय ने उनके नाम बतलाए हैं। पांडवों की सेना में सभी योद्धाओं में एक दूसरे के प्रति सहयोग की भावना है तथा उत्साह है, क्योंकि उनके केंद्र में श्री कृष्ण हैं। चूँकि पांडवगण केवल श्री कृष्ण की प्रसन्नता के लिए युद्ध कर रहे हैं, अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए नहीं, इसलिए उनकी सेना में जितने योद्धा हैं उनकी भी भावना अत्यंत शुद्ध हो गई तथा वे भी श्री कृष्ण की प्रसन्नता के लिए जीने तथा मरने के लिए तैयार हैं। पांडवों की सेना में अठारह योद्धाओं ने शंख बजाए। यह एक अत्यंत महत्वपूर्ण बात है कि संजय ने पांडव पक्ष के कुल अठारह योद्धाओं के नाम गिनाए, जिन्होंने शंख बजाए। श्लोक संख्या पंद्रह में तीन तथा इन तीन श्लोकों में पंद्रह, इस प्रकार कुछ कुल संख्या अठारह होती है। अठारह की संख्या अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसके कुछ कारण हैं। एक, भगवत गीता में कुल अठारह अध्याय हैं। दो, महाभारत का युद्ध अठारह दिनों में समाप्त हुआ। तीन, महाभारत के युद्ध में ग्यारह अक्षौहिणी कौरवों की तथा सात अक्षौहिणी पांडवों की, इस प्रकार कुल सेना अठारह अक्षौहिणी थी। चार, महाभारत ग्रंथ में कुल अठारह पर्व हैं। पाँच, व्यास जी के द्वारा लिखित पुराणों की संख्या भी अठारह है। छः, SHRIMADBHAGWATAM में श्लोकों की संख्या भी अठारह हजार है। सात, सौ तथा हजार की संख्याओं के निकट की पवित्र संख्याएं क्रमशः एक सौ आठ तथा एक हजार आठ है, जो अठारह से विभाजित होती हैं। इसीलिए जपमाला में एक सौ आठ मन के अथवा एक हज़ार आठ मन के रखे जाते हैं तथा किसी महापुरुष के नाम के पूर्व एक सौ आठ श्री अथवा एक हज़ार आठ श्री लगाया जाता है।
आठ। एक अक्षौहिणी सेना में रथों, हाथियों, घुड़सवारों तथा पैदल योद्धाओं की जो संख्याएँ होती हैं, वे भी अठारह से विभाजित होती हैं। अब जिन अठारह योद्धाओं के नाम संजय ने गिनाए हैं, वे इस प्रकार हैं। एक, श्री कृष्ण। दो, अर्जुन। तीन, भीम। चार, युधिष्ठिर। पाँच, नकुल। छः, सहदेव। सात, काशीराज। आठ, शिखंडी। नौ, धृष्टद्युम्न। दस, विराट। ग्यारह, सात्यकी। बारह, द्रुपद। तेरह से सत्रह, द्रौपदी के पाँचों पुत्र और अठारह अभिमन्यु। चूँकि प्रथम तीन योद्धाओं की चर्चा श्लोक संख्या पंद्रह में पहले ही हो चुकी है, अतः हम शेष योद्धाओं की चर्चा करेंगे। चार, महाराज युधिष्ठिर। श्लोक संख्या सोलह की प्रथम पंक्ति है, अनंत विजयम राजा कुंती पुत्रो युधिष्ठिरः। अर्थात कुंती पुत्र राजा युधिष्ठिर ने अपना अनंत विजय नामक शंख बजाया। यहाँ पर युधिष्ठिर महाराज के शंख का नाम जो अनंत विजय है, इसका अर्थ है कि युधिष्ठिर महाराज की विजय का कोई अंत ही नहीं है। उनका स्वभाव तथा गुण ऐसे हैं कि बड़े से लेकर छोटे तक सभी लोगों के हृदय पर उन्होंने विजय प्राप्त कर ली है। जितने भी ऋषि मुनि तथा ब्राह्मण हैं, सभी उन्हें विजय का आशीर्वाद देते हैं। यहाँ तक कि भीष्म, द्रोण तथा कृपाचार्य भी उन्हें विजय का आशीर्वाद देते हैं, जबकि वे शत्रु पक्ष की ओर से युद्ध कर रहे हैं। अनंत विजय का दूसरा अर्थ है अनंत अर्थात श्री कृष्ण के ऊपर विजय। यह अर्थ भी ठीक है, क्योंकि श्री कृष्ण युधिष्ठिर महाराज के गुणों से इतने प्रसन्न थे कि उन्होंने सभी प्रकार के उपायों का प्रयोग करके युधिष्ठिर महाराज को विजय दिलवाई तथा उन्हें पृथ्वी का सार्वभौम सम्राट बनाया। SHRIMADBHAGWATM में वर्णन है कि जब श्री कृष्ण पाँच पांडवों तथा उनकी माता कुंती देवी से मिलने के लिए इंद्रप्रस्थ गए तो युधिष्ठिर महाराज ने श्री कृष्ण से कहा, हे परम नियंता, मैं नहीं जानता कि हम मूर्खों ने कौन से पुण्य कर्म किए हैं कि आपका दर्शन प्राप्त कर रहे हैं, जिसे बड़े बड़े योगेश्वर ही प्राप्त कर पाते हैं। भागवत दस अठावन ग्यारह। इसके पश्चात युधिष्ठिर महाराज के लिए संजय ने राजा शब्द का प्रयोग किया है। राजा शब्द का अर्थ है रंजयति इति राजा, अर्थात जो व्यक्ति अपने आश्रित प्रजा का रंजन करे वह राजा है। यह बात भी सत्य है। युधिष्ठिर महाराज के राज्य में प्रजा को अत्यंत सुख मिलता था।
उनके राज्य में प्रजा पूर्ण रूप से धर्म में तत्पर थी तथा प्रकृति देवी भी पूर्ण सहयोग कर रही थी, इसलिए उनके राज्य में ठीक समय पर वर्षा होती थी। पृथ्वी देवी अन्न, फल आदि प्रचुर मात्रा में उत्पन्न करती थी तथा गौएं प्रचुर मात्रा में दूध देती थीं। इसके पश्चात संजय ने युधिष्ठिर महाराज को कुंती पुत्र कहा है। युधिष्ठिर महाराज कुंती देवी के सबसे बड़े पुत्र थे, इसलिए उनका अपनी माता के प्रति स्नेह भी सबसे अधिक था। जिस समय श्री कृष्ण पांडवों के दूत बनकर हस्तिनापुर जा रहे थे, उस समय युधिष्ठिर ने कहा, हे गोविंद, हमारी जिस अबला माता ने हमें बालकपन से ही पालन पाल पोस कर बड़ा किया है, जो निरंतर उपवास और तप में लगी रहकर हमारी सुरक्षा का ही प्रयत्न करती रहती है तथा जिनका देवता और अतिथियों के सत्कार और गुरुजनों की सेवा में बड़ा अनुराग है, उससे आप कुशल पूछें। उसे हर बार हमारा शोक सताता रहता है। आप हमारे नाम लेकर हमारी ओर से उसे प्रणाम करें। कहें, श्री कृष्ण, क्या कभी वह समय आएगा जब इस दुख से छूटकर हम अपनी दुखिनी माता को कुछ सुख पहुंचा सकेंगे? इन बातों से पता चलता है कि युधिष्ठिर महाराज अपनी माता कुंती देवी के प्रति अत्यंत समर्पित थे, परंतु कुंती देवी भी साधारण माता नहीं थी। वे भी श्री कृष्ण के प्रति पूर्ण रूपेण समर्पित थीं। कुंती महारानी ने ही अपने पुत्रों को श्री कृष्ण के प्रति समर्पण सिखलाया। पाँच, नकुल। शंख ध्वनि करने वालों में युधिष्ठिर महाराज के बाद नकुल का नाम आया है। नकुल के शंख का नाम है सुघोष। सुघोष का अर्थ है सुंदर या सुरीला तथा घोष का अर्थ है आवाज। इस प्रकार सुघोष का अर्थ हुआ ऐसा शंख जिसकी आवाज सुंदर तथा सुरीली है। इसके अतिरिक्त नकुल स्वयं भी अत्यंत सुंदर थे। उनके नेत्र लाल थे तथा उनके कंधे सिंह के समान थे। उनके शरीर का वर्ण श्याम था तथा उनकी भरी हुई जवानी थी। जिस समय राजा विराट के महल में पांडवों ने एक वर्ष का अज्ञातवास किया, उस समय नकुल ने अश्वपाल का वेश धारण कर लिया तथा राजा विराट के समक्ष आकर अपना परिचय देते हुए कहा, महाराज, मैं दुष्ट घोड़ों को भी शिक्षा।
देकर ठीक कर सकता हूँ। मुझे घोड़ों की चिकित्सा का भी पूरा ज्ञान है। मैं पहले राजा युधिष्ठिर के यहाँ काम करता था। वहाँ वे तथा दूसरे लोग भी मुझे ग्रंथिक नाम से पुकारते थे। इस प्रकार राजा विराट ने इन्हें अपने महल के सभी घोड़ों को तथा सारथियों को इनके अधीन कर दिया। इस प्रकार इन्हें राजा विराट से बहुत सम्मान प्राप्त हुआ। छह, सहदेव। नकुल के बाद संजय ने सहदेव का नाम लिया है। इनके शंख का नाम मणिपुष्पक है, जो मणि से बने हुए पुष्प के समान सुंदर है। ये पांच पांडवों में सबसे छोटे थे। ये शास्त्रों के बहुत बड़े विद्वान थे तथा सभी लोग इन्हें पंडित कहते थे। जिस समय युधिष्ठिर महाराज के राजसूय यज्ञ में श्री कृष्ण की अग्र पूजा हो रही थी, उस समय शिशुपाल ने श्री कृष्ण की पूजा का विरोध किया। उस समय सहदेव ने अत्यंत निर्भीक होकर कहा, भगवान श्री कृष्ण परम पराक्रमी हैं, उनकी मैंने पूजा की है। जिन्हें यह बात सहन नहीं हो रही है, उनके सिर पर मैं लात मारता हूँ। मेरे इतना कहने के बाद जिसको विरोध करना हो वह बोले, मैं उसका वध करूंगा। सहदेव ने ऐसा कहकर जोर से लात पटकी। उस समय आकाश से सहदेव के सिर पर पुष्पों की वर्षा होने लगी और अदृश्य रूप से देवतागणों की साधु साधु की ध्वनि सुनाई पड़ने लगी। जिस समय राजा विराट के महल में पांडवों ने एक वर्ष का अज्ञातवास किया, उस समय सहदेव ने एक गोप का वेश धारण कर लिया तथा राजा विराट के समक्ष अपना परिचय देते हुए कहा, मैं जाति का वैश्य हूँ। मेरा नाम अरिष्टनेमि है। पहले मैं पांडवों के यहाँ गौओं का पालन करता था। वहां लोग मुझे तंतीपाल कहते थे। इस प्रकार राजा विराट ने इन्हें अपने महल के सभी पशुओं के पालन का अधिकार दे दिया। सात, काशीराज। पांच पांडवों के पश्चात संजय ने काशीराज का नाम लिया है तथा इनकी विशेषता बतलाई है। परमेश्वासः अर्थात महान धनुर्धर। परमेश्वास शब्द तीन शब्दों से मिलकर बना है। एक परम, दो ईशु, तीन आसह। परम का अर्थ है महान, ईशु का अर्थ है बाण तथा आसह का अर्थ है आसन। यदि ईशु तथा आसह को सम्मिलित किया जाए तो ईश्वासह शब्द बनता है, जिसका अर्थ है बाण का आसन अर्थात धनुष।
तथा यदि इसमें परम शब्द जोड़ दिया जाए तो परमेश्वासः शब्द बनता है, जिसका अर्थ है बड़ा धनुष। इसका अर्थ है कि काशीराज सदा अपने साथ बड़ा धनुष रखते थे। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि बड़े धनुष की क्या विशेषता है। हमें पता होना चाहिए कि बड़े धनुष को अपने पास रखने में, उसमें बाण चढ़ाने में तथा खींचने में सामान्य व्यक्ति को अत्यंत असुविधा का अनुभव होता है। परंतु यदि कोई व्यक्ति बड़े शरीर वाला है, अत्यंत बलवान है तथा यदि उसे बड़े धनुष को चलाने की कला ज्ञात है तो उसके लिए बड़े धनुष को धारण करने में कोई भी असुविधा का अनुभव नहीं होता है। तो यहाँ पर संजय का कहना है कि काशीराज धनुष की कला में अत्यंत निपुण थे। इसके अतिरिक्त महाभारत के सभा पर्व तिरपन दशमलव नौ में यह भी बतलाया गया है कि राजसूय यज्ञ में युधिष्ठिर महाराज के अभिषेक के समय इन्होंने युधिष्ठिर महाराज को धनुष का उपहार दिया था। इनकी मृत्यु भीष्मदेव के हाथों हुई थी। आठ, शिखंडी। इसके पश्चात संजय ने शिखंडी का नाम लिया है तथा उसके साथ महारथी विशेषण का प्रयोग किया है। महारथी का अर्थ है ऐसा व्यक्ति जो एक साथ दस हजार योद्धाओं से युद्ध कर सकता है। यह पुरुषों में सिंह के समान पराक्रमी था। युद्ध स्थल में इसका मन सदा उत्साहित रहता था। यह पिछले जन्म में अंबा नाम की स्त्री था, जो काशीराज की कन्या थी। भीष्म जी ने सभी राजाओं को युद्ध में परास्त करके इसका, इसकी दो बहनों अंबिका तथा अंबालिका के साथ अपहरण कर लिया था। परंतु राजा शाल्व के प्रति इसका मन लगने के कारण यह भीष्म जी की आज्ञा से उनके पास गई, परंतु शाल्व ने इसे स्वीकार नहीं किया, इसलिए यह भीष्म जी के पास लौट आई। परंतु अब भीष्म जी ने भी इसे लौटा दिया। अपने जीवन को निष्फल समझकर तथा भीष्म जी को इसका कारण मानकर इसने भीष्म जी की मृत्यु का कारण बनने के लिए तपस्या की। इसके फलस्वरूप इसका जन्म द्रुपद के घर में कन्या के रूप में हुआ। बाद में स्थूणाकर्ण नामक यक्ष की कृपा से यह पुरुष बना। भीष्म जी को ये सभी बातें ज्ञात थी, अतः उन्होंने निश्चय कर लिया कि वे शिखंडी से युद्ध नहीं करेंगे, क्योंकि वह पूर्व जन्म में स्त्री थी तथा इस जन्म में भी स्त्री के रूप में उत्पन्न हुई थी। पिछले जन्म की इच्छा के कारण यह शिखंडी ही भीष्म जी की मृत्यु का कारण बना, क्योंकि इसके समक्ष भीष्म जी युद्ध नहीं कर रहे थे तथा ऐसी स्थिति में अर्जुन के बाणों से भीष्म जी गिर गए। महाभारत युद्ध के अंत में अश्वत्थामा ने जिन सोते हुए वीरों को मार डाला था, उनमें शिखंडी भी था। नौ, धृष्टद्युम्न। ये शिखंडी के बड़े भाई थे, परंतु इनका जन्म माता के गर्भ से न होकर यज्ञकुंड से हुआ। ये द्रोणाचार्य का विनाश करने के लिए धनुष लेकर प्रकट हुए थे। फिर उसी वेदी से द्रौपदी प्रकट हुई थी। जन्म के समय ही इस बालक का शरीर अग्नि के समान तेजस्वी था। इसके मस्तक पर मुकुट, अंगों में उत्तम कवच, हाथों में खड्ग, बाण और धनुष शोभा पाते थे। पैदा होते ही यह बालक एक श्रेष्ठ रथ पर बैठकर गर्जना करने लगा, मानो युद्ध के लिए कहीं जा रहा हो। इस घटना को देखकर पांचालों को अत्यंत प्रसन्नता हुई तथा वे साधु साधु कहकर इस बालक का उत्साह बढ़ाने लगे। आगे चलकर इन्होंने द्रोणाचार्य के द्वारा अस्त्र शिक्षा प्राप्त की। ये पांडव दल के प्रधान सेनापति चुने गए थे। ये विख्यात महारथी थे तथा अर्जुन के परम हितैषी थे। द्रोणाचार्य के साथ इन्होंने भयंकर युद्ध किया तथा अंत में उनका सिर काट डाला। महाभारत के अंत में रात्रि में सोते हुए इनका वध हुआ। अश्वत्थामा ने अपने पिता का हत्यारा मानकर इनका वध लातों और घूसों के द्वारा किया। दस, विराट। ये अर्जुन के समधी थे, क्योंकि इनकी कन्या उत्तरा का विवाह अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु के साथ हुआ था। ये अत्यंत भाग्यशाली थे, क्योंकि इनके महल में पाँच पांडवों तथा द्रौपदी ने एक वर्ष तक अज्ञातवास किया था। इनके तीन पुत्र थे, एक श्वेत, दो शंख तथा तीन उत्तर। ये अपने तीनों पुत्रों के साथ महाभारत युद्ध में मारे गए। इनका वध द्रोणाचार्य के द्वारा हुआ। ग्यारह, सात्यकी। ये श्री कृष्ण के अत्यंत निकट रहने वाले यदुवंशी वीर थे। ये अपनी प्रतिज्ञा को सदा सत्य करके दिखलाते थे तथा शत्रुओं का मर्दन करते थे। ये युधिष्ठिर की सभा में बैठते थे तथा इन्होंने वहीं अर्जुन से धनुर्वेद की शिक्षा प्राप्त की थी।
वृष्णिवंशी यादवों के सात अतिरथी वीरों में इनकी गणना की गई है। इनके नाम के साथ संजय ने एक विशेषण दिया है, अपराजित। अपराजित का अर्थ है जो युद्ध में कभी भी पराजित न होता हो। ये वास्तव में युद्ध के समय श्री कृष्ण के समान शक्तिशाली दिखाई पड़ते थे, परंतु अवस्था में श्री कृष्ण से कुछ छोटे थे। अस्त्रों के संचालन में इन्हें अर्जुन के ही समान यश प्राप्त हुआ था। इनमें धैर्य तथा विशुद्ध ब्रह्मचर्य जैसे सद्गुण सदा विद्यमान रहते थे। सदा श्री कृष्ण तथा अर्जुन के साथ रहने के कारण इनकी महाभारत के युद्ध में मृत्यु नहीं हुई। महाभारत के युद्ध में एक बार युधिष्ठिर महाराज ने अर्जुन को संकट में पड़ा हुआ समझकर सात्यकी से इस प्रकार कहा, हे मित्र, तुम उस सनातन धर्म का पालन करने वाले हो जिसके अनुसार व्यक्ति संकट के समय पर अपने मित्र की रक्षा करता है। अर्जुन इस समय संकट में है तथा समस्त योद्धाओं में किसी को भी मैं तुमसे बढ़कर अपना अतिशय मित्र नहीं समझता हूँ। तुम सदा प्रसन्नचित्त रहते हो तथा नित्य निरंतर हम लोगों के प्रति अनुराग रखते हो, इसलिए संकट काल में तुम ही अत्यंत महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हो। हे मित्र, जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण सदा पांडवों के परम आश्रय हैं, उसी प्रकार तुम भी हो। तुम्हारा पराक्रम भी श्री कृष्ण के समान ही है। अर्जुन तुम्हारे मित्र, भाई और गुरु हैं, अतः तुम उनकी सहायता करो। तुम सत्यव्रती, शूरवीर तथा मित्रों को अभय देने वाले हो। हे वीर, तुम अपने कर्मों द्वारा संसार में सत्यवादी के रूप में विख्यात हो। तुम सदा हमारे लिए अपने प्राणों का परित्याग करने के लिए तैयार रहते हो। युद्ध में यश पाने की इच्छा रखकर पराक्रम करने वाले वीर पुरुष की सहायता कोई वीर पुरुष ही कर सकता है। ऐसे घोर युद्ध में लगे हुए रणक्षेत्र में अर्जुन का सहायक और संरक्षक होने योग्य तुम्हारे सिवा दूसरा कोई नहीं है। अर्जुन ने तुम्हारे सैकड़ों कार्यों की प्रशंसा करते तथा मेरा हर्ष बढ़ाते हुए बारंबार तुम्हारे गुणों का वर्णन किया था। हे मित्र, तुम्हारे हाथों में बड़ी फुर्ती है। तुम विचित्र रीति से युद्ध करने वाले और शीघ्रता पूर्वक पराक्रम दिखाने वाले हो। तुम संपूर्ण अस्त्रों के ज्ञाता हो, विद्वान हो तथा शूरवीर होने के कारण युद्ध स्थल में कभी मोहित नहीं होते हो। इस विनाशकारी संकट में पड़े हुए हम लोगों की तुम जिस प्रकार सेवा एवं सहायता कर रहे हो, वैसी मित्रता मैंने तुम्हारे सिवा दूसरों में नहीं देखी है।
युधिष्ठिर महाराज की इन बातों से हम समझ सकते हैं कि सात्यकी श्री कृष्ण तथा पांडवों की सेवा में कितने अधिक समर्पित थे। ये अर्जुन के हित के लिए अपने प्राणों की जरा भी चिंता नहीं करते थे। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने सात्यकी के संबंध में एक दूसरी प्रकार की भी व्याख्या की है। श्लोक के शब्द हैं, सात्यकी चापराजितः। इन शब्दों का सामान्य विश्लेषण है सात्यकी च अपराजितः, अर्थात सात्यकी अपराजित है। परंतु श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर इन शब्दों का दूसरी प्रकार से भी विश्लेषण करते हैं। सात्यकी चाप राजितः, चाप का अर्थ है धनुष तथा राजितः का अर्थ है सुशोभित। इस प्रकार सात्यकी चाप राजितः का अर्थ हुआ सात्यकी अपने धनुष के साथ सुशोभित हैं। बारह, द्रुपद। महाराज द्रुपद अत्यंत भाग्यशाली थे, क्योंकि इन्हें द्रौपदी के पिता तथा पांच पांडवों का श्वसुर बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। पांचों पांडवों के प्रति श्री कृष्ण का जितना प्रेम था, उतना ही प्रेम महाराज द्रुपद का भी था। जिस समय पांचों पांडवों का द्रौपदी के साथ विवाह हो गया, उस समय इन्होंने अत्यंत गहराई के साथ विचार किया कि पांडवों ने किस प्रकार धर्म का पालन किया तथा दुर्योधन आदि कौरवों ने किस प्रकार अधर्म तथा अन्यायपूर्वक कुंती सहित पांडवों को लाक्षा भवन में जलाकर नष्ट कर देने का प्रयास किया था। फिर पांडवों को इंद्रप्रस्थ का राज्य प्राप्त हुआ। उसके बाद कपटपूर्ण जुए में पांडवों को बारह वर्ष का वनवास तथा एक वर्ष का अज्ञातवास प्राप्त हुआ। जब राजा विराट के महल में पांडवों का गुप्त रहस्य खुला तथा विराट की पुत्री के साथ अभिमन्यु का विवाह हो चुका, तो महाराज द्रुपद ने राजा विराट की सभा में पांडवों के हित के विषय में सर्वश्रेष्ठ निर्णय दिया। उन्होंने कहा, यह आवश्यक है कि युद्ध की तैयारी की जाए, क्योंकि दुर्योधन मधुर व्यवहार से राज्य नहीं देगा। अपने उस पुत्र के प्रति आसक्त रहने वाले धृतराष्ट्र भी उसी का अनुसरण करेंगे। भीष्म और द्रोणाचार्य दीनतावश तथा कर्ण और शकुनी मूर्खतावश दुर्योधन का साथ देंगे। धृतराष्ट्र पुत्र दुर्योधन से मधुर तथा नम्रतापूर्ण वचन कहना किसी प्रकार उचित नहीं है। यह पाप पूर्ण विचार रखने वाला है, अतः मधुर मृदु व्यवहार से वश में आने वाला नहीं है।
जो पापी दुर्योधन के प्रति मृदु वचन बोलेगा, वह मानो गधे के प्रति कोमल व्यवहार तथा गायों के प्रति कठोर व्यवहार करेगा। हमें तुरंत सभी राजाओं के पास यह संदेश भेजना चाहिए कि वे हमारे पक्ष से युद्ध करें। निश्चय ही दुर्योधन भी सबके यहाँ संदेश भेजेगा। श्रेष्ठ राजा जब किसी के द्वारा पहले से सहायता के लिए निमंत्रित हो जाते हैं, तब प्रथम निमंत्रण देने वाले की ही सहायता करते हैं। अतः सभी राजाओं के पास पहले ही अपना निमंत्रण पहुँच जाए, इसके लिए शीघ्रता करो। हम सब लोगों को यह बहुत बड़ा कार्य करना है। इसके बाद इन्होंने राजा विराट के साथ मिलकर सभी राजाओं के पास युद्ध का निमंत्रण भेजा। इन बातों से पता चलता है कि महाराज द्रुपद पांडवों के प्रति कितने अधिक समर्पित थे। महाभारत के युद्ध में द्रोणाचार्य के हाथों इनका वध हुआ। तेरह से सत्रह तक द्रौपदी के पाँच पुत्र। महाराज द्रुपद के बाद संजय ने द्रौपदी के पाँच पुत्रों का उल्लेख किया है। हमें ज्ञात होना चाहिए कि पांडवों में जिस प्रकार बड़े और छोटे का क्रम था, उसी प्रकार उनके द्वारा द्रौपदी से उत्पन्न पुत्रों में भी बड़े छोटे का क्रम था। जिस प्रकार युधिष्ठिर अपने भाइयों में सबसे बड़े थे, उसी प्रकार उनके पुत्र प्रतिविंध्य भी अपने भाइयों में सबसे बड़े थे। ब्राह्मणों ने युधिष्ठिर को उनके पुत्र का नाम शास्त्र के अनुसार प्रतिविंध्य बतलाया, जिसका अर्थ है ऐसा व्यक्ति जो शत्रु के प्रहार से उसी प्रकार पीड़ित नहीं होता जिस प्रकार विंध्य पर्वत अचल रहता है। महाभारत युद्ध में इन्होंने अत्यंत वीरतापूर्वक युद्ध किया, परंतु युद्ध के अंत में अश्वत्थामा ने रात्रि के अंधकार में अधर्म पूर्वक इनकी कोख में तलवार भोंक कर मार डाला। उसके बाद हम भीमसेन के पुत्र की चर्चा करेंगे। इनका नाम सुत सोम था। भीमसेन ने के एक हजार सोमयज्ञ करने के पश्चात द्रौपदी ने उनसे सोम और सूर्य के समान तेजस्वी महान धनुर्धर पुत्र को उत्पन्न किया, इसलिए उनका नाम सुत सोम रखा गया। इनका रूप अत्यंत सौम्य था। रात्रि के अंधकार में जब प्रतिविंध्य की मृत्यु हो गई तो अपने बड़े भाई के हत्यारे अश्वत्थामा को इन्होंने पहले प्रास से घायल करके फिर तलवार उठाकर उस पर धावा किया, परंतु अंधकार का लाभ उठाकर अश्वत्थामा ने तलवार सहित इनकी भुजा काटकर इनकी पसली में आघात किया। इससे इनकी छाती फट गई और ये धराशायी हो गए। द्रौपदी के तीसरे पुत्र जो अर्जुन से उत्पन्न हुए थे, उनका नाम था श्रुतकर्मा। अर्जुन ने महान एवं विख्यात कर्म करने के पश्चात लौटकर द्रौपदी से यह पुत्र उत्पन्न किया था, इसलिए उनके पुत्र का नाम श्रुतकर्मा हुआ। जिस समय रात्रि के अंधकार में अश्वत्थामा आतंक फैला रहा था, उस समय श्रुतकर्मा ने अश्वत्थामा के निकट आकर बाणों की वर्षा की, परंतु अश्वत्थामा ने उनकी बाण वर्षा को ढाल से रोककर उनके कुंडल मंडित तेजस्वी मस्तक को धड़ से अलग कर दिया। द्रौपदी के चौथे पुत्र जो नकुल से उत्पन्न हुए थे, उनका नाम था शतानीक। इन्होंने महाभारत के युद्ध में अनेकों वीरों का वध किया था, परंतु रात्रि के अंधकार में जब इन्होंने अश्वत्थामा की छाती पर अत्यंत वेग से अपनी दोनों भुजाओं से रथचक्र को उठाकर प्रहार किया, उस समय अश्वत्थामा ने भी इन पर गहरा आघात किया। इससे व्याकुल होकर ये पृथ्वी पर गिर पड़े। इतने में ही अश्वत्थामा ने इनका सिर काट लिया। द्रौपदी के पांचवें तथा अंतिम पुत्र जो सहदेव से उत्पन्न हुए थे, उनका नाम था श्रुतसेन। इन्होंने भी महाभारत के युद्ध में अत्यंत वीरता का परिचय दिया था। जिस समय रात्रि के अंधकार में अश्वत्थामा का आतंक फैल रहा था, उस समय श्रुतसेन ने परिघ के द्वारा अश्वत्थामा के ढाल युक्त बाएं हाथ में भारी चोट पहुंचाई, परंतु अश्वत्थामा ने अपनी तेज तलवार से उनके मुख पर आघात किया। वे चोट खाकर बेहोश हो पृथ्वी पर गिर पड़े। उस समय उनका मुख विकृत हो गया तथा उन्होंने प्राण त्याग दिए। द्रौपदी के ये पांचों पुत्र एक एक वर्ष के अंतर से उत्पन्न हुए और एक दूसरे का हित चाहने वाले थे। पुरोहित धौम्य ने क्रमशः इन सभी बालकों के संस्कार विधिपूर्वक संपन्न किए थे। ये पांचों बालक पूर्ण रूप से ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करने वाले थे तथा इन्होंने धौम्य मुनि से वेदाध्ययन करने के पश्चात अर्जुन से संपूर्ण धनुर्वेद की शिक्षा प्राप्त की थी। अठारह, अभिमन्यु।
सबसे अंत में संजय ने अभिमन्यु का नाम लिया है। अभिमन्यु के लिए संजय ने दो शब्दों का प्रयोग किया है, सौभद्र तथा महाबाहु। सौभद्र का अर्थ है सुभद्रा के पुत्र तथा महाबाहु का अर्थ है वह व्यक्ति जिसकी भुजाएँ विशाल हैं। सुभद्रा श्री कृष्ण की बहन थी तथा श्री कृष्ण से एक वर्ष छोटी थी। सुभद्रा का विवाह अर्जुन से हुआ था। अभिमन्यु शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, अभि तथा मन्यु। अभि का अर्थ है निर्भय तथा मन्यु का अर्थ है क्रोध। इस प्रकार अभिमन्यु का अर्थ हुआ वह व्यक्ति जो निर्भय होकर तथा क्रोधपूर्वक युद्ध करता हो। अभिमन्यु शूरता, पराक्रम, रूप तथा आकृति में श्री कृष्ण के समान ही जान पड़ते थे। महाभारत युद्ध के तेरहवें दिवस पर द्रोणाचार्य ने कौरवों की सेना को चक्रव्यूह के आकार में खड़ा किया तथा अर्जुन को संसप्तकों की एक अन्य सेना के साथ युद्ध करने के लिए जाना पड़ा। अब अर्जुन के बाद केवल अभिमन्यु ही थे जिन्हें चक्रव्यूह में प्रवेश करने की कला का ज्ञान था। अभिमन्यु कौरवों की सेना में प्रविष्ट तो हो गए, परंतु उनके साथ न तो उनकी सेना और न ही कोई पांडव महारथी ही जा सके। इस प्रकार अभिमन्यु ने द्रोण, कर्ण, कृपाचार्य आदि सभी योद्धाओं को परास्त करके कौरव सेना के लाखों महारथियों का वध कर दिया। अंत में छह महारथियों ने मिलकर अभिमन्यु का अत्यंत कठिनाई के साथ वध किया। जिस समय अभिमन्यु मारे गए, उस समय उनके पुत्र परीक्षित महाराज उनकी पत्नी उत्तरा के गर्भ में स्थित थे तथा वे परीक्षित ही आगे चलकर पांडवों के वंश के एकमात्र बीज रहे। इस प्रकार पांडवों की सेना में भगवान श्री कृष्ण से प्रारंभ होकर अभिमन्यु तक अठारह योद्धाओं ने अपने अपने पृथक शंख बजाए। इन अठारह योद्धाओं का नाम लेने के अतिरिक्त संजय ने जिन शब्दों का प्रयोग किया है, वे हैं सर्वशः पृथक पृथक शंखान दध्मुः। अर्थात इन सभी योद्धाओं ने अपने अलग अलग शंख बजाए। यहाँ पर हम सर्वशः शब्द पर विचार करेंगे। सर्वशः शब्द के दो अर्थ हैं, एक पूर्ण रूप से और दो सभी ओर से। यदि सर्वशः का अर्थ पूर्ण रूप से माना जाए तो कहने का अर्थ है कि इन सभी योद्धाओं ने अपनी संपूर्ण शक्ति से शंख बजाए।
जिससे पता चलता है कि इन सभी योद्धाओं में युद्ध के लिए पूर्ण उत्साह है। परंतु इन सभी योद्धाओं में जो इतना अधिक उत्साह है, इसका कारण श्री कृष्ण है। श्री कृष्ण ने सर्वप्रथम शंख बजाया, उसके बाद अर्जुन ने, फिर भीम ने। इस प्रकार शंख बजाने की श्रृंखला प्रारंभ हो गई तथा जिस प्रकार रेलगाड़ी में सबसे आगे इंजन जितनी तेजी से चलता है, उतनी ही तेजी से पीछे के जुड़े हुए डिब्बे भी चलते हैं। उसी प्रकार जितने उत्साह के साथ श्री कृष्ण ने शंख बजाया, उतने ही उत्साह के साथ इन सभी योद्धाओं ने शंख बजाए। परंतु एक बात समझने योग्य है, जिस प्रकार रेलगाड़ी के डिब्बे इंजन से जुड़े होने के कारण ही चल पाते हैं, अन्यथा उनमें हिलने की भी शक्ति नहीं है, उसी प्रकार पांडव पक्ष के योद्धाओं में जो शंख बजाने का तथा युद्ध करने का उत्साह है, वह भी श्री कृष्ण से जुड़े होने के कारण है, अन्यथा उनकी अपनी कोई भी शक्ति नहीं है। जिस प्रकार रेलगाड़ी में जब इंजन चलता है तो वह सबसे पहले उस डिब्बे को खींचता है जो इंजन से जुड़ा है, उसी प्रकार श्री कृष्ण के सबसे पहले शंख बजने पर अर्जुन ने शंख बजाया। अब यदि सर्वशः का अर्थ सभी ओर से लिया जाए तो कहने का अर्थ है कि विभिन्न योद्धाओं की शंख ध्वनि सभी स्थानों से उत्पन्न हुई, क्योंकि ये अठारह योद्धा पांडव से, पांडव सेना में विभिन्न स्थानों पर स्थित थे। इन सभी योद्धाओं ने एक के बाद एक करके शंख बजाना प्रारंभ किया, परंतु इन्होंने अपने अपने स्थान नहीं बदले। इस प्रकार पांडव सेना में शंखों की ध्वनि सभी ओर से उत्पन्न हुई। धृतराष्ट्र के लिए पृथ्वी पते शब्द का प्रयोग। अब अंत में हम विचार करेंगे कि संजय ने धृतराष्ट्र के लिए पृथ्वी पते शब्द का प्रयोग क्यों किया। पृथ्वी पते का अर्थ है हे पृथ्वी के पति। संजय यहाँ पर धृतराष्ट्र से शिकायत करना चाहते हैं कि हे राजन, चूंकि आप पृथ्वी के पति बनना चाहते हैं इसलिए इतना बड़ा युद्ध हो रहा है। चूंकि धृतराष्ट्र पृथ्वी को भोगना चाहता है, इसका ही यह दुष्परिणाम है कि संपूर्ण कुरुवंश का संहार हो रहा है।
इस श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद लिखते हैं, लक्षणों से पहले ही यह सूचित हो रहा था कि इस महायुद्ध में सारा कुरुवंश मारा जाएगा। भीष्म पितामह से लेकर अभिमन्यु तथा अन्य पौत्रों तक विश्व के अनेक देश के राजाओं समेत उपस्थित सारे के सारे लोगों का विनाश निश्चित था। यह सारी दुर्घटना राजा धृतराष्ट्र के कारण होने जा रही थी। इस बात से हमें शिक्षा मिलती है कि यदि हम श्री कृष्ण को ही पृथ्वी देवी का पति तथा भोक्ता मानते हैं तो हमारी सुरक्षा होती है, तथा यदि हम अपने आप को पृथ्वी देवी का पति या भोक्ता मानते हैं तो हमारा सर्वनाश हो जाएगा। केवल पृथ्वी ही नहीं बल्कि धन, स्त्री, घर, पुत्र, इन सभी वस्तुओं के पति तथा भोक्ता केवल श्री कृष्ण ही हैं। इस प्रकार की भावना से ही हमें सुख तथा सुरक्षा की प्राप्ति होती है। इसलिए श्रील भक्ति विनोद ठाकुर ने एक गीत में लिखा है, मानस देह गेह जो किछु मोर, अर्पिलु तुआ पदे नंद किशोर। अर्थात हे नंदपुत्र श्री कृष्ण, यह मन, शरीर तथा घर जो कुछ भी मेरा है उसे मैं आपके चरणों में अर्पित कर रहा हूँ। हरे कृष्ण। इति।